देखिए, यूँ तो उपचुनाव हमेशा होते रहते हैं, लेकिन इस बार का उपचुनाव विधानसभा के सामान्य चुनाव से कमतर नहीं है। 24 में भारतीय जनता पार्टी की जो पराजय हुई, जो 80 सीट की बात कर रहे थे और 33 पे आके सिमट गए, और अयोध्या जैसी सीट जो भारतीय जनता पार्टी का हिंदुत्व और राम मंदिर, ये दो केंद्रीय मुद्दे रहे हैं, और वहाँ पर उसका हारना भारतीय जनता पार्टी के लिए वो उसको पचा नहीं पा रही है।
उत्तर प्रदेश में इस समय राजनीतिक हलचल चल रही है और हमारे साथ बात करने के लिए हैं उत्तर प्रदेश के वरिष्ठ पत्रकार प्रमोद गोस्वामी जी। सर, जिस तरह से इस समय पॉलिटिकल बड़ी उठापटक चल रही है, अयोध्या को लेकर खास तौर पर सभी राजनीतिक दलों के बड़े नेताओं का फोकस इस समय उपचुनाव में मिल्कीपुर पर है। मुख्यमंत्री वहां एक्टिव हैं, लगातार उनके दौरे हफ्ते में दो दो बार हो रहे हैं। akhilesh yadav एक्टिव हैं और अब मायावती भी एक्टिव हो गई हैं। तो क्या कहेंगे इस समय जिस तरह के राजनीतिक परिदृश्य बन रहे हैं उत्तर प्रदेश में, क्या अयोध्या को लेकर?
देखिए, यूँ तो उपचुनाव हमेशा होते रहते हैं, लेकिन इस बार का उपचुनाव विधानसभा के सामान्य चुनाव से कमतर नहीं है। वही घमासान मचा हुआ, उसके दो कारण हैं। 24 में भारतीय जनता पार्टी की जो पराजय हुई, जो 80 सीट की बात कर रहे थे और 33 पे आके सिमट गए, और अयोध्या जैसी सीट जो भारतीय जनता पार्टी का हिंदुत्व और राम मंदिर, ये दो केंद्रीय मुद्दे रहे हैं, और वहाँ पर उसका हारना भारतीय जनता पार्टी के लिए वो उसको पचा नहीं पा रही है। दूसरी बात यह है कि इधर 24 के बाद जो भारतीय जनता पार्टी में घमासान शुरू हुआ, yogi adityanath को हटाए जा हटाए जाने को लेकर जो चर्चाएं आईं, फिर केशव मौर्य और यो, योगी के बीच में जो मतभेद सामने नजर आए, उसको ध्यान में रखते हुए ये चुनाव बहुत महत्वपूर्ण है। सत्ता परिवर्तन के लिहाज से उत्तर प्रदेश की और भारतीय जनता पार्टी की आगे की भविष्य की राजनीतिक हालात क्या बनेंगे उसका एक संदेश जाएगा। उत्तर प्रदेश सबसे बड़ा राज्य है, यहाँ से दिल्ली की सत्ता उत्तर प्रदेश से ही होके जाती है, तो इस लिहाज से ये बहुत महत्वपूर्ण है। जहाँ तक अयोध्या की बात है, अयोध्या के जो मिल्कीपुर के जातिगत समीकरण हैं वो दलित यादव वो वहाँ के डिसाइडिंग फैक्टर्स हैं, मुझे नहीं लगता। और 9 बार के अवधेश प्रसाद वहाँ के विधायक रहे हैं, उनकी अपनी मजबूत पकड़ है हर रिजीम में, चाहे वो 14 हो, 1900 उससे पहले हो, बाद में हो, लेकिन अवधेश प्रसाद जीते रहे हैं। तो मुझे नहीं लगता है, इसीलिए मुख्यमंत्री yogi adityanath खुद कूदे और उन्होंने कहा कि अयोध्या की सीट का आ, के लिए कैसे जीती जाए उसके समीकरण हम बैठाएंगे। तो इसलिए yogi adityanath जी, लेकिन मुझे लगता है कि बहुत आसान नहीं होगा।
अच्छा, इस बार बसपा भी सर उपचुनाव में उसी तरह पार्टिसिपेट कर रही है, मायावती भी लगातार प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही हैं, पिछले दिनों लगातार उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करी और सबका फोकस इस बार अयोध्या ही है, क्योंकि अयोध्या के जो मंदिर निर्माण हुआ उसके बाद उस पूरे मंदिर निर्माण के ढांचे को एक प्रकार से सिंबल की तरह यूज़ किया सभी भारतीय जनता पार्टी ने और लोगों ने माना भी, लेकिन उस हार को क्या पचा नहीं पा रही?
नहीं नहीं, निश्चित रूप से मैंने पहले ही ये बात कही, प्रधानमंत्री मोदी जी वो चुनाव से पहले वो मंदिर का उन्होंने अर्धनिर्मित मंदिर का उन्होंने वहाँ उद्घाटन किया और वहाँ एक संदेश देने की, राजनीतिक संदेश देने की कोशिश की, लेकिन वो भी काम नहीं आई। इसलिए उनके लिए उनकी पेशानी पर बल पड़ा हुआ है और इसीलिए अयोध्या को वो कंसंट्रेट कर रहे हैं। तो ये है, जहाँ तक मायावती की बात है, अपवाद छोड़ दीजिए, मायावती सामान्यतः उन्होंने उपचुनाव नहीं लड़े हैं, उससे उन्होंने परहेज किया है, लेकिन इस बार वो उपचुनाव में कूद गए, उसके भी दो कारण हैं। एक तो कारण, सबसे बड़ा कारण ये है कि अगर आप देखें तो 21-22 परसेंट दलित रहा जो काशीराम जी ने समेट के रखा था, वो धीरे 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 बिखरता चला गया और 24 में वो 9% के आसपास उसका वोट बैंक सिमट गया। मुझे लगता है कि उसी वजह से या उसी के कारण से मायावती ने सोचा कि ये चुनाव लड़ना आवश्यक है ताकि अपने दलित वोट बैंक को साधा जाए, वरना इस चुनाव में अगर दलित वोट बैंक खसक गया तो फिर उनके लिए बड़ा संकट पैदा हो जाएगा। संकट तो है ही, लेकिन बड़ा संकट पैदा हो जाएगा जिसको समेटना मुश्किल होगा, इसलिए मायावती चुनाव में कूदी हैं। और दूसरी जो बात है कि उनको दलित समाज में जो है, जो उनकी पकड़ थी वो बहुत ढीली हो गई। उनके जो बड़े-बड़े नेता थे जिनका की ज़मीनी पकड़ थी, वो सब मायावती ने काशीराम जी के बाद धीरे-धीरे करके उनको बाहर का रास्ता दिखा दिया और उसके बाद उनको ये लगा, दलित समाज को लगा कि ये हमारे लिए इन्होंने कुछ नहीं किया या जो हमारी समस्याएं थी जस की तस रहीं, जबकि 3 बार वो मुख्यमंत्री भी रहीं। तो ये भी एक मन में था।
अब सर इस बार दलित नेताओं का वर्चस्व भी टूट रहा है, क्योंकि चंद्रशेखर आज़ाद भी इस बार जीत गए, अवधेश प्रसाद को जिस तरह से अयोध्या का राजा कह के प्रमोट कर रहे हैं akhilesh yadav, तो ये भी एक बड़ी चिंता का विषय है मायावती के लिए भी और तमाम ऐसे दिग्गजों के लिए जो पकड़ मानते थे कि हमारी जो है इस समाज पर बड़ी पकड़ है।
नहीं, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, आपका बिल्कुल ये सही है। मायावती के लिए ये भी एक बड़ा चिंता का विषय है, अगर ये उपचुनाव नहीं लड़ेंगे तो चंद्रशेखर यहाँ आके पूरे प्रदेश में घूमेंगे और वो दलित समाज को जोड़ने का काम करेंगे। तो उससे अगर एक दलित को दलित नेता जब बात कहेगा तो वो कन्विंसिव होगी, और दलित उधर वैसे ही खसक गया है आधे से ज़्यादा, तो जब ऐसी स्थिति में चंद्रशेखर आ जाएंगे तो अगर फिर उसमें डेंट लगेगा तो मायावती कहाँ टिकेंगी। तो इसलिए अपनी एग्जिस्टेंस को बनाए रखने के लिए मायावती जी ने ये उस, उस चुनाव में कूदने की कोशिश की है। और बात यह है कि मायावती के ऊपर एक ये भी रहा है कि ये भाजपा की बी टीम के रूप में चूँकि उनके ऊपर जो मुकदमे वगैरह हैं उसको लेके ऐसा राजनीतिक गलियारे में चर्चा है, कितना सच है कितना ये तो वो जाने और भाजपा जाने, लेकिन ये कहा जाता है कि वोटों के बिखराव को अगर मायावती आएंगी तो चाहे वो आठ परसेंट हो, दस परसेंट हो, पाँच परसेंट हो, वो कहीं ना कहीं डेंट तो करेंगी और उसका निश्चित रूप से उसका जो नुकसान है वो इंडिया गठबंधन को, सपा या कांग्रेस गठबंधन को कह सकते हैं कि होगा। वो कितना नुकसान होगा ये तो समय बताएगा, लेकिन उनके आने से भाजपा कहीं ना कहीं थोड़ा सा राहत महसूस करेगी। लेकिन जो जिन सीटों पर चुनाव हो रहे हैं वो इंडिया गठबंधन की या समाजवादी पार्टी की मजबूत सीटें हैं, वहाँ उनको हरा पाना बहुत आसान नहीं होगा।
तो मतलब अयोध्या का चुनाव बहुत टफ रहेगा सभी के लिए और साख का भी रहेगा।
नहीं, भाजपा के लिए साख का रहेगा और आ, मतलब ये एक संदेश, ये उप दस उपचुनाव जो होंगे ये संदेश देंगे कि उत्तर प्रदेश की राजनीति की दिशा और दशा किधर जा रही है, ये सबसे महत्वपूर्ण है। तो ये बड़े महत्वपूर्ण चुनाव होंगे और इसमें इंडिया गठबंधन और कांग्रेस भी जो संयुक्त रूप से लड़ेंगे वो भी कोई कोर कसर बाकी नहीं रखेंगे। क्योंकि देखिए, महंगाई है, गरीबी है, बेरोजगारी, ये जनता से जुड़े हुए मुद्दे हैं। दस वर्ष में इसमें भारतीय जनता पार्टी की सरकार जो है वो उनको राहत देने में खाली खाद्यान्न अस्सी करोड़ लोगों को दे देने से काम नहीं बनता, और अगर वो बनता तो फिर चौबीस में ये स्थिति पैदा नहीं होती। तो इससे ये बात भी भारतीय जनता पार्टी को समझ में आ गई कि खाद्यान्न देने से अब हम लोगों को ज़्यादा अपनी तरफ आकर्षित नहीं कर सकते हैं, और उनके जो जातिगत समीकरण है वो भी कमज़ोर हुए हैं। और इधर जिस ढंग से उन्होंने akhilesh yadav ने जो ब्राह्मणों को लेके कार्ड खेला है, तो ब्राह्मण ब्राह्मण जो है वो कोई मतलब भारतीय जनता पार्टी की स्वेच्छा से नहीं है, वो परिस्थिति जन्य मैं मानता हूँ। वो जो ही कोई मजबूत विकल्प दिखाई देगा वो शिफ्ट हो जाएगा। और जिस ढंग से akhilesh ने ये किया है और कांग्रेस आई है, अगर कांग्रेस का देखें तो कांग्रेस का वोट बैंक भी ब्राह्मण, दलित और मुस्लिम रहा है। तो कांग्रेस अगर रिवाइव करेगी तो निश्चित रूप से जो भाजपा ने दलित लिया था वो उनके पास से खसकेगा, ब्राह्मण है वो खसकेगा। तो भारतीय जनता पार्टी के लिए आने वाला समय बड़ा संघर्षपूर्ण होगा, आसान नहीं होगा। और जिस ढंग के आश्वासन दिए गए और वो पूरे नहीं हुए, उससे कहीं ना कहीं भाजपा की साख गिरी है और उस पर कहीं ना कहीं सवालिया निशान खड़े हुए हैं। तो मुझे लगता है कि ये चुनाव बड़े दिलचस्प होंगे और इनके रिजल्ट उससे ज़्यादा दिलचस्प होंगे जो आने वाली राजनीति को संदेश और संकेत देंगे।
ठीक है, तो ये थे वरिष्ठ पत्रकार प्रमोद गोस्वामी जी, जिनका कहना है कि चुनाव 10 सीटों पर उपचुनाव भले हो रहे हैं, लेकिन सबकी नज़र अयोध्या सीट पर है, खासतौर पर मिल्कीपुर जो सीट है जहां पर अवधेश प्रसाद विधायक थे, कई बार के विधायक रहे, 9 बार के विधायक रहे और अब वो सांसद हैं। इसलिए ये चुनाव बहुत दूर तक संदेश देने वाला है। उत्तर प्रदेश की राजनीति में काफ़ी दिलचस्प चुनाव है और इसमें मुख्यमंत्री yogi adityanath हों, akhilesh yadav हों, मायावती हों, सभी ने अपनी अपनी ताकत झोंक रखी है। कैमरामैन सुंदरम के साथ नीरज मिश्रा, न्यूज़ इंडिया, लखनऊ।